नमस्कार, News World India आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं सोनाली ठाकुर। Bulletin की शुरुआत करते हैं। प्रयागराज उमेश पाल की हत्याकांड में बड़ा खुलासा हुआ है। दरअसल हत्याकांड में शामिल गुलाम के भाई को बीजेपी ने पार्टी से निष्कासित कर दिया है। बीजेपी अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के महानगर अध्यक्ष बता दें कि राहिल हुसैन को बीजेपी के पद से हटाया गया है। वहीं उमेश पाल हत्याकांड में संदिग्ध महिला की एंट्री हो चुकी है। दरअसल ये महिला घटना के वक्त वीडियो बनाते हुए नजर आई है, जिसके बाद से पुलिस और एसटीएफ की संदिग्ध बता दें कि महिला की तलाश में लगातार जुटी हुई है। यूपी में शहरों के नाम बदलने के बाद बता दें कि मुरादाबाद जिले के नाम बदलने की विश्व हिंदू परिषद की मांग पर सपा सांसद डॉक्टर शफीक रहमान बर्क ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी मुसलमानों को मिटाना चाहती है, उन्हें खत्म करना चाहती है, लेकिन नाम बदलने से हिंदुस्तान नहीं बदलेगा। आपको बताते चलें कि विश्व हिंदू परिषद के यूपी के मुरादाबाद जिले का नाम पीताम्बर नगर करने की मांग उठाई थी और इसको लेकर संभल लोकसभा सीट से समाजवादी पार्टी के सांसद डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क ने लगातार शहरों और कस्बों के नाम बदलने को लेकर अपनी एक प्रतिक्रिया दी है। संभल के दीपासराय स्थित अपने आवास पर सपा सांसद ने कहा है कि हिंदुस्तान में हजारों लाखों शहर और कस्बे हैं और उनके नाम जो पहले से चले आ रहे हैं उन्हें किसी का कोई निजी हित तो नहीं है, बल्कि सरकार को तो सिर्फ इतना ही है कि अगर मुसलमान के नाम पर कोई नाम है तो उसे मिटाना चाहते हैं, मुसलमान को मिटाना चाहते हैं, मुसलमान को खत्म करना चाहते हैं।
अब ये तो हिंदुस्तान में हज़ारों लाखों शहर और कस्बे हैं, शहर हैं, तो उनके नाम जो कुछ पहले से चले आ रहे हैं, तो उसमें किसी का कोई पर्सनल इंटरेस्ट तो है नहीं, बल्कि इन्हें तो सिर्फ ये कि अगर मुसलमान के नाम पर वो नाम है तो उसको मिटाना चाहते हैं, मुसलमान को मिटाना चाहते हैं, मुसलमान को ख़त्म करना चाहते हैं। तो क्या किसी शहर का नाम बदलने से हिंदुस्तान बदल जाएगा या हिंदुस्तान के हालात बदल जाएंगे? ऐसा नहीं है।
वहीं बलिया में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पुतला फूंकते हुए साथ ही आप कार्यकर्ताओं ने सीएम मुर्दाबाद के नारे लगाते हुए नजर आए हैं। और बता दें कि सीएम और मोदी के मुर्दाबाद के नारे के साथ बलिया पुलिस ने 6 लोगों पर मुकदमा दर्ज कर लिया है। वहीं पूरा मामला गढ़वाड़ थाना क्षेत्र के रतसर गांधी चौराहे का बताया जा रहा है। झांसी में उस वक्त बड़ा हादसा हो गया जब सदर बाजार थाना क्षेत्र के अंतर्गत हंसारी रेलवे क्रॉसिंग साइट पर गेट को तोड़ते हुए एक ट्रक झांसी के महोबादा प्राय बताई दे कि गरजार रेलवे रूट पर मेन लाइन पर आकर फंस गया और इस दौरान ट्रक का टायर पूरी तरह से पंक्चर हो गया। बता दें कि ट्रक सड़क से उछलता हुआ रेलवे ट्रैक पर आकर गिरते हुए बता दें कि इस चारों टायर पर गिरा था, जिसके बाद से ये इनकी चारों टायर पंक्चर हो गई थी। ट्रक में बता दें कि मेन रेलवे लाइन पर ट्रक के फंस जाने से रेल अफसरों में हड़कंप समझ गया है। सूचना मिलते ही यहां पर पुलिस भी पहुंची है और साथ ही रेलवे प्रशासन भी पहुंचते हुए मामले की तफ्तीश में जुटी हुई है। और साथ ही बता दें कि लोगों को अलग डायरेक्शन से जाने की बात भी कही गई है।
ये रूट यहाँ से इलाहाबाद जाता है, इलाहाबाद रूट है, यहाँ से इलाहाबाद जाता है।
ये रेल रूट कौन सा है? हाँ सर। क्या हुआ? क्या हुआ यहाँ पर?
इसमें शायद ट्रक का ब्रेक फेल हो गया है, तो उसने आदमी को बचाने के लिए इस रूट पर लाया, ऐसा लोगों ने बताया है। ट्रक को खाली करने के बाद हम लोग उसे घींचेंगे, फिर ट्रैक को ठीक करेंगे, तब गाड़ी चलेगी।
कब तक रूट बहाल हो जाएगा? कब तक संभव?
अब देखिए आधा घंटा लगेगा।
वहीं आगरा में ठेकेदार की लापरवाही से एक दिन में सड़क उखड़ जाने का मामला सामने आया है। बता दें कि यहां पर सड़क का नवीनीकरण और साथ ही विकास कार्य चल रहा था और ग्रामीणों ने आरोप लगाया है कि मानकों को धज्जियां उड़ाई गई है, साथ ही मिलावट खराब सामग्री के साथ की गई है। यहां इस्तेमाल किया जा रहा सारा सामान मिलावटखोर है और साथ ही ग्रामीणों ने सड़क की पोल खोलती हुई एक वीडियो भी बनाई है और सोशल मीडिया पर उसको वायरल किया है। वहीं आगरा में एसटीएफ ने फर्जी लेफ्टिनेंटों को बात बता दें कि पकड़ा है और इस दौरान बता दें कि ठगी कर चुका है 35 युवाओं के साथ। और इस दौरान आरोपी अतुर माथुर कासगंज का रहने वाला है और आरोपियों को एसटीएफ ने नोएडा से गिरफ्तार कर लिया है।
वहीं आगरा में चोरों की हरकत सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है, जहां पर चोरों ने घर के अंदर ही कार चोरी की घटना को अंजाम दिया है। फिलहाल पुलिस चोरों की तलाश में जुटी हुई है और बता दें कि जिस तरीके से झांसी में चोरों के हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं, प्रशासन पर भी तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं। वहीं उन्नाव में सड़क हादसे में दो छात्रों की दर्दनाक मौत हो गई है। दरअसल दोनों छात्र परीक्षा देने जा रहे थे। इसी दौरान बता दें कि डीसीएम ने दोनों को टक्कर मार दी, जिसमें दोनों की मौत हो गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में ले लिया है। श्रावस्ती में सूचना विभाग जूनियर हाई स्कूल भिनगा मैदान में प्रदर्शनी लगाई गई है, जिसमें डीएम नेहा प्रकाश ने प्रदर्शनी का उद्घाटन किया और जिला सूचना अधिकारी शिवनाथ ने बताया है कि प्रदर्शनी बारीकी से देखी गई है और साथ ही प्रदर्शनी में सरकार की योजनाओं का भी प्रचार प्रसार किया गया है। और बता दें कि आगामी त्यौहार के दृष्टिगत कासगंज पुलिस अधीक्षक सौरभ दीक्षित के निर्देश पर जनपद में दंगा नियंत्रण योजना का रिहर्सल किया गया है, जिनके अंतर्गत जनपद में थानों और साथ ही अन्य शाखाओं को कार्यरत पुलिस अधिकारी और साथ ही कर्मचारीगण द्वारा प्रतिभाग किया गया है। इस दौरान पुलिस अधीक्षक कासगंज द्वारा सर्वप्रथम पुलिस लाइन में सभी पुलिस कर्मियों को उनके कर्तव्यों के बारे में ब्रीफिंग की गई। और आपको बता दें कि कासगंज पुलिस लाइव ग्राउंड में बलवा ड्रिल का रिहर्सल करती भी नजर आई। एक तरफ बीजेपी नीत योगी सरकार बता दें कि बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था की बात करती है, बजट बढ़ाने की बात करती है। उप मुख्यमंत्री ब्रिजेश पाठक अस्पताल दर अस्पताल खुद जाकर व्यवस्थाओं को सुधारने की बात कहते नजर आते हैं। वहीं दूसरी तरफ देश का सबसे पिछड़ा जिला कौन बता दें कि जिला होने के चलते ही कलंक अपने सिर ढोए हुए बलरामपुर के डॉक्टर और मेडिकल शासन की पूरी मंशा को चुनौती देते हुए काम करते हुए नजर आ रहे हैं। मामला बलरामपुर जिले के बता दें कि छिंदरगंज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र से जुड़ा हुआ है। यहां पर जब हमने रात में स्वास्थ्य सेवाओं का हाल जाना तो अस्पताल पूरी तरीके से फेल नजर आया है। यहां पर अस्पताल का इमरजेंसी वार्ड और साथ ही इमरजेंसी सेवाएं हमारी पड़ताल में पूरे तरीके से फेल साबित हुई है। यहाँ पर इमरजेंसी वार्ड में ड्यूटी पर ना तो चिकित्सक देखने को मिले हैं और ना ही यहाँ पर स्टाफ नजर आए हैं।
देखिए, रात में इमरजेंसी सेवाएं चलनी नहीं चाहिए, निश्चित रूप से चलनी चाहिए। और इमरजेंसी सेवा मरीज के लिए बहुत प्राथमिकता पर होता है और उसके लिए मैंने रोस्टर बनाए हैं। और अगर कोई इसमें इमरजेंसी सेवा में काम नहीं करता है, अगर समय समय पर मैं उनको जो है पनिश भी करता हूँ। इसके बारे में मुझे ये कहना है कि पूर्व में भी CSC Shri Dasganj के इंचार्ज डॉक्टर विकल्प मिश्रा की जो है वो अस्पताल की शिकायतें हैं कि आकस्मिक स्थिति में मरीजों के साथ में जो है वो डॉक्टर वहाँ पे समय से काम नहीं करते हैं और इमरजेंसी सेवाओं का लाभ जो माननीय मुख्यमंत्री जी की प्राथमिकता में कि सभी को सेवाएं मिलनी चाहिए, निवास करना चाहिए अधीक्षक को, और इस तरीके की कमियां आ रही हैं। और जो कल आप लोगों ने जो ये एक
नगर पालिका क्षेत्रों में साफ सफाई की व्यवस्था सुनिश्चित कराए जाने के उद्देश्य से डीएम चंद्र प्रकाश सिंह ने सुबह 7 बजे जाकर नगर पालिका बुलंदशहर क्षेत्र का स्थलीय बता दें कि निरीक्षण करते नजर आए हैं और साफ सफाई का जायजा खुद लेते हुए नजर आए हैं। डीएम ने कला आम चौराहा और साथ ही अल्पना सिनेमा और हापुड़ मेरठ प्राइवेट बस अड्डा सहित तमाम जगहों का जायजा लिया है और डीएम ने अनेक जगह गंदगी मिलने से नाराजगी भी जाहिर की है और इस दौरान साफ सफाई की व्यवस्थाओं को लेकर निर्देश देते नजर आए हैं। अलीगढ़ में हाथरस में हुए देश के बहुचर्चित मामले बता दें कि बुलगड़ी कांड में बता दें कि इस दौरान 3 आरोपी जेल से रिहा हो गए हैं। बता दें बुलगड़ी कांड में न्यायालय में 3 आरोपियों को बाइज्जत बरी करते हुए बता दें कि क्लीन चिट दी गई है, जिसमें बाद अलीगढ़ जेल में 3 आरोपियों को रिहा किया गया है। यूपी सट्टा किंग सरकार की सख्ती से अपराधी भाग रहे। यूपी में कानून की राज पर cm yogi adityanath बता दें कि स्थापित किया गया है, जो कानून की बात नहीं मानेंगे उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। वहीं आज अपराधी सुप्रीम कोर्ट की शरण में जा रहे हैं। अपराधी यूपी आने से डरते हुए नजर आ रहे हैं और साथ ही yogi adityanath लगातार ये कहते हुए नजर आए हैं कि अपराधियों पर लगाम लगाया जाएगा, जिसको लेकर अब इसको लेकर प्रशासन भी सख्त नजर आ रही है। और साथ ही ये लखनऊ की तस्वीर जहां पर बता दें कि मंत्री दयाशंकर सिंह का ये बयान सामने आया है। उनका साफ तौर पर यह कहना है कि yogi adityanath लगातार जिस तरीके से अपराधियों पर लगाम लगाने की कोशिश की जा रही है, ये कहीं ना कहीं काफी अच्छी पहल है उनकी तरफ से।
अयोध्या जिसे राम नगरी कहा जाता है, वहीं आज बता दें कि होली का पर्व शुरू हो गया है और इस दौरान लोगों में एक अलग खुशी देखने को मिल रही है। और ये तस्वीर अयोध्या की, जहां पर देखिए होली के पर्व को लेकर कितने लोग उत्साहित नजर आ रहे हैं। और बता दें कि यहां पर आज से जो नागा साधु होते हैं वो हनुमान जी को अबीर गुलाल लगाते हैं और साथ ही साधु जो है रंगोत्सव में सप्ताह का आगाज करते हुए नजर आते हैं। और ये अयोध्या की तस्वीर जिसे रामनगरी कहा जाता है और यहाँ होली का आगाज होते की तस्वीर सामने आई है। वहीं बहराइच में नए भारत का नया उत्तर प्रदेश की अवधारणा और साथ ही केंद्र और प्रदेश सरकार की उपलब्धियों को जन जन तक पहुंचाए जाने के उद्देश्य से सूचना और जनसंपर्क विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा कलेक्ट्रेट बहराइच में लगाई गई है, जिसमें 3 दिवसीय चित्र प्रदर्शनी का प्रदेश में पूर्व सहकारिता मंत्री मुकुट बता दें कि बिहारी वर्मा ने चित्र प्रदर्शनी का अवलोकन करते हुए प्रदर्शनी का सराहना की है। सूचना विभाग द्वारा बता दें कि लगाई गई चित्र प्रदर्शनी छात्र छात्राओं के आकर्षण का केंद्र बनी रही। प्रदर्शनी में दूसरे दिन भी नगर के विभिन्न बता दें कि परिषदीय विद्यालय और विभिन्न माध्यमिक विद्यालय में छात्र छात्राओं ने ये प्रदर्शनी लगाई।
केंद्र और प्रदेश सरकार की बेटियों के लिए, युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए और रोजगार से संबंधित जितनी भी योजनाएं हैं उसको यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। साथ ही उत्तर प्रदेश में किस प्रकार से चहुमुखी विकास हुआ है उसकी झलकी आपको यहाँ पर इस प्रदर्शनी में मिलेगी। और साथ ही जितनी भी समाज कल्याण से संबंधित योजनाएं हैं उसका भी यहाँ पर विस्तृत वर्णन किया गया है। उत्तर प्रदेश में 5 वर्षों में जिस प्रकार सभी क्षेत्रों में विकास की गंगा बही है उसका एक उत्कृष्ट उदाहरण इस प्रदर्शनी के माध्यम से देखने को मिलेगा। मेरा सभी लोगों से अनुरोध है कि यहाँ आएँ, विभिन्न समाज कल्याण से संबंधित योजनाओं को देखें। इस प्रदर्शनी में चाहे वो युवा हों, कृषक हों, रोजगार के चाहने वाले युवा।
थराली में पंचायती राज विभाग के तत्वाधान में बता दें कि नारायण बगड़ विकास खंड में राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के तहत 2 दिवसीय परीक्षण विकासखंड नारायण बगड़ सभागार में संपन्न हो गया है। वहीं परीक्षण में बड़ी संख्या में त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधि मौजूद रहे हैं। वहीं शुरू हुई परीक्षण में नारायण बगड़ विकास खंड के सभागार में हिमालय पर्वतीय विकास समिति के मास्टर ट्रेनरों के द्वारा राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के तहत ठोस अपशिष्ट बता दें कि अपशिष्ट प्रतिबंधन और स्वयं को राजस्व स्रोत और 2 दिवसीय परीक्षण में जनप्रतिनिधियों को भी विशेष रुचि रखते हुए अपने सवाल के जवाब भी दिए गए हैं।
वहीं रुद्रप्रयाग में विश्व विख्यात केदारनाथ धाम की यात्रा में इस बार प्रशासन ने नई पहल शुरू की है और इस दौरान केदारनाथ पैदल मार्ग पर चलने वाले घोड़े खच्चरों की संख्या इस बार पहले से ही निर्धारित की जा चुकी है। पैदल मार्ग में इस बार मात्र 5000 घोड़े खच्चर की संचालित होंगे और इस दौरान ये 5000 घोड़े खच्चर बता दें कि रुद्रप्रयाग जनपद के स्थानीय लोगों की होंगे। यदि बाहर से यहाँ घोड़े खच्चर आते हैं तो उन्हें पैदल मार्ग पर संचालन की अनुमति नहीं दी जाएगी। यदि यहाँ पर घोड़े खच्चर की संख्या 5000 से कम होती है तो बाहरी घोड़े खच्चर का संचालन रोस्टर के अनुसार किया जाएगा।
में हमने देखा था कि अधिक घोड़े खच्चरों की संख्या के कारण कभी कभी ट्रैक रूट पे कंजेशन भी हो जाता है और हमारी जो व्यवस्थाएं जैसे साफ़ सफाई की, गर्म पानी की आदि को भी सफ़र करना पड़ता है। तो हमने ये डिसाइड किया है और इसमें हमने शासन से दिशा निर्देश भी मांगे हैं कि हम एक कैरिंग कैपेसिटी जो ट्रैक रूट की है उसके अनुसार ही घोड़े खच्चरों का रजिस्ट्रेशन करें और जो घोड़े खच्चर उस नंबर के अनुसार ही रजिस्टर होंगे उनका मेडिकल चेकअप होगा और अगर अन्य घोड़े खच्चर अन्य जनपदों से या अन्य जगहों से आते हैं तो उनको या तो रोस्टर प्रणाली से चलाया जाएगा या फिर उनको अन्य रूट्स पर डाइवर्ट किया जाएगा।
अब खबर ललितपुर से आपको बता दें, जहां पर युवक ट्रांसफार्मर में झुलस गया है। दरअसल युवक ट्रांसफार्मर में चढ़ गया था और यहां युवक की हालत देखते हुए उसे अस्पताल लाया गया है। चिकित्सकों ने युवक की हालत नाजुक बताते हुए झांसी मेडिकल रेफर कर दिया है। और बता दें ये युवक ट्रांसफार्मर पर चढ़ गया था, जिसकी वजह से ये झुलस गया, जिसके बाद इसे अस्पताल लाया गया है। फिलहाल युवक की हालत नाजुक बनी हुई है। श्रावस्ती में अंतरजनपदीय पशु तस्करी की पुलिस से मुठभेड़ हुई है, जिसमें मुखबिर की सूचना पर क्राइम ब्रांच और पुलिस की टीम ने घेराबंदी की और तस्करों के देसी तमंचे से साथ ही बता दें तमाम चीजें बरामद की गई है। पुलिस टीम ने पर फायरिंग भी की गई और जवाबी कार्रवाई में पशु तस्कर सोनू के बाएं पैर में गोली लग गई है। वहीं तस्करों के कब्जे से देसी तमंचा, कारतूस, मोबाइल फोन, बता दें कि वाहन भी बरामद किए गए हैं।
मार्च 2023 को थाना मंडीपुर द्वारा पुलिस मुठभेड़ में एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया है और उसके 3 साथी और गिरफ्तार हुए हैं। उसके अलावा उसमें से एक अभियुक्त था जो कि भागने में सफल रहा है। 3 मार्च को थाना मल्हीपुर द्वारा चेकिंग लगाई गई थी, जिसमें मुखबिर द्वारा ये सूचना मिली कि 5 लोग हैं जो डकैती डालने की फिराक में हैं और अगर चेकिंग लगाई जाए तो उनको पकड़ा जा सकता है। जब संदिग्ध वाहनों की चेकिंग की जा रही थी उसी समय पिकअप आई जो कि संदिग्ध लगी। जब उसको रोकने का प्रयास किया गया तो उसमें से जो बैठे अभियुक्तगण थे उन्होंने पुलिस पार्टी पर फायरिंग की, जिसमें पुलिस द्वारा भी जवाबी फायरिंग की गई। इस जवाबी फायरिंग में एक अभियुक्त जिसका नाम सोनू पुत्र मेवालाल जो कि श्रावस्ती का ही रहने वाला है, वो पुलिस मुठभेड़ में घायल हुआ। इसके ऊपर कुल 18 मुकदमे हैं जो कि गोंडा, बहराइच और श्रावस्ती में पंजीकृत हैं। इसके अलावा और जो क्रिमिनल हिस्ट्री है वो भी इसकी पता की जा रही है।
करीब 300 करोड़ रुपए की लागत से आगरा के स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट तहत स्थापित किए गए हैं। वहीं बता दें कि ऑयल CCC यानी कि बता दें कि integrated control and command centre पर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। प्रोजेक्ट पूरे होने के बाद से अभी भी शहर के कई सारे कैमरे खराब पड़े हुए हैं। खराब कैमरों की तादाद करीब 25% है और ये हाल तब है जब हाल ही में G20 summit के नाम पर शहर को चमकाने की कवायद बड़े जोरों शोरों से चल रही है। ललितपुर जनपद के ग्राम बड़ी खरिया में बता दें कि प्राइमरी की मान्यता लेकर चलाए जा रहे भगवान परशुराम पब्लिक स्कूल के प्रबंधक द्वारा फीस लेकर 9, 10, 11, 12 की क्लास छात्र छात्राओं को दूसरे क्लास के संबंध में परीक्षा दिलाने के कार्य किया जा रहा है, जो कि शासन पर नजर पर अवैध माना जाता है। भगवान परशुराम के पब्लिक स्कूल के प्रबंधक द्वारा छात्र में से जो भी फीस ली गई है उस फीस में बता दें कि रिपोर्ट कार्ड पर साफ तौर पर ज्वाइनिंग डेट 4/7/21 लिखी हुई है और क्लास 11 लिखी हुई है। फीस रिपोर्ट कार्ड में से यह साबित होता है कि इंटरमीडिएट स्टैंडर्ड का ये विद्यालय चलाया जा रहा है। संभल में होली को लेकर लोगों में अलग उत्साह देखने को मिला है। लोग अभी से ही होली खेलते हुए नजर आए हैं। साथ ही यहां पर एकादशी पर भी होली खेलने का एक अलग रस्म है और साथ ही प्रशासन भी काफी मुस्तैद नजर आ रहा है। बता दें कि होली का त्यौहार काफी पास है और संभल में अभी से ही होली को लेकर एक अलग तस्वीर सामने आई है। चलिए फिलहाल इस Bulletin में इतना ही। News World India पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।